हाय, हमारे channel automation fever में आपका स्वागत है। आज हम एक notepad फाइल से एक्सेल की फाइल में डेटा इंपोर्ट करना सीखेंगे। हमारे पास सेल्स डेटा नाम की एक एक्सेल की फाइल है जिसमें सेल्स का डेटा हमने स्टोर कराया हुआ है। इस डेटा को हमारे पास सीट वन नाम की एक सीट है, इसमें इंपोर्ट करके लाना है। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले एक स्ट्रिंग टाइप का वेरिएबल डिक्लेयर कर लेते हैं। वेरिएबल का नाम हम फाइल पाथ लिख लेते हैं। इसका डेटा टाइप स्ट्रिंग रहेगा। इस वेरिएबल में हम उस फाइल के पाथ को स्टोर करा लेते हैं जिसको हमें ओपन करा के जिससे डेटा हमें इंपोर्ट कराना है। सेल्स डेटा नाम की हमारी ये फाइल है, इस पर क्लिक करेंगे, फिर शिफ्ट के साथ राइट क्लिक करके इस फाइल के पाथ को कॉपी करके हम अपने फाइल पाथ नाम के वेरिएबल में स्टोर करा देंगे। आगे हम एक और वेरिएबल डिक्लेयर करेंगे इंटीजर टाइप का, जिसका नाम हम फाइल नंबर रख लेते हैं। इसका टाइप इंटीजर होगा। इस वेरिएबल में हमें क्या करना है, हम फ्री फाइल मेथड का यूज करके next available integer number text file के लिए निकालेंगे और इसको वापस फाइल नंबर नाम के वेरिएबल में हम स्टोर करा लेंगे। अब अपनी notepad फाइल को ओपन कराते हैं। उसके लिए हम लिखते हैं ओपन कमांड, उसके आगे वो फाइल देंगे जिसको हमें ओपन कराना है। उसका पाथ हमने फाइल पाथ नाम के वेरिएबल में स्टोर कराया हुआ है, तो वो पाथ यहाँ पर दे देंगे। उसके बाद हम इस फाइल को ओपन करेंगे, तो रीड करने के लिए करेंगे। तो फाइल ओपन करने का जो मोड देंगे हम वो इनपुट देंगे और फाइल नंबर हमने निकाल के फाइल नंबर नाम के वेरिएबल में स्टोर कराया हुआ है, इसको यहाँ पर दे देंगे। और सबसे लास्ट में जो फाइल हम ओपन कर रहे हैं उसको क्लोज भी करा देंगे। अब यहाँ पर हम एक लूप लगाएंगे, टू अनटिल लूप का हम यूज कर रहे हैं यहाँ पर। और लूप को कब तक चलाना है, जब तक हमारा पॉइंटर लास्ट लाइन तक नहीं पहुंच जाता। वो हम निकाल सकते हैं ई ओ एफ जो होता है एंड ऑफ फाइल। यहाँ पर वो फाइल देंगे जिसको हमें चेक कराना है कि पॉइंटर सबसे लास्ट वाली लाइन में पहुंच गया है कि नहीं। वो हमारी है ये वाली फाइल। हम यहाँ पर फाइल नंबर पास कर देंगे। और अब एक वेरिएबल डिक्लेयर कर लेते हैं सी यू आर लाइन के नाम से, स्ट्रिंग टाइप का। इस वेरिएबल में हम notepad फाइल से सिंगल लाइन का जो भी डेटा है वो निकाल के इसमें डलवाएंगे। वो हम करा सकते हैं। उसके लिए हमें एक कमांड मिलती है लाइन इनपुट, उसके आगे हमें देना होता है फाइल नंबर।
इतनी जो कमांड है ये हमारी जो भी Notepad की फाइल हमने ओपन कराई है उससे एक लाइन निकालेगी और उस लाइन को जिस भी वेरिएबल में हमको स्टोर कराना है वो यहाँ पर हम लिख देंगे। जैसे हमारा अभी वेरिएबल है सी यू आर लाइन नाम से। तो अब ये सी यू आर लाइन वाला जो वेरिएबल है, इस स्ट्रिंग टाइप के वेरिएबल में एक एक करके सारी लाइन लूप के अंदर स्टोर होती जा रही है। अब हम क्या कर सकते हैं, इजीली स्ट्रिंग का जो डेटा है उसको हम अपनी सीट में लिखवा सकते हैं। हमको रो बाय रो डेटा लिखवाना है और हम डू अनटिल लूप का यूज कर रहे हैं, तो काउंटर को हमको कोड के द्वारा ही इंक्रीज कराना पड़ेगा। उसके लिए हम इंडेक्स नाम का एक इंटीजर टाइप का वेरिएबल बना लेते हैं और इंडेक्स नाम का जो वेरिएबल है इसमें लूप के हर इटरेशन के साथ एक वैल्यू ऐड कर देते हैं और जो डेटा है उसको हमें राइट कराना है सीट वन नाम की सीट में, तो हम लिखेंगे सीट वन रेंज, रेंज क्या होगी हमारी, कॉलम ए रहेगा और रो होगी जो भी हमारे इंडेक्स नाम के वेरिएबल से आ रही है। इसके आगे हम डॉट वैल्यू लिखे या ना लिखे सेम ही होता है, इक्वल टू हम लिख देंगे सी यू आर लाइन नाम का स्ट्रिंग वेरिएबल। अभी सेव करूं और सिर्फ इतने ही कोड को मैं रन करूं तो आप देखोगे Notepad फाइल में हमारा जितना भी डेटा था वो सारा हमने बहुत आसानी से एक्सेल की फाइल में इंपोर्ट करा लिया है। अभी जो Notepad फाइल का डेटा है वो हमने सिंगल कॉलम में राइट कराया है, इसको मल्टीपल कॉलम में हम स्प्लिट भी करा लेते हैं। तो आप देखेंगे हर कॉलम की वैल्यू के बाद एक टैब करेक्टर लिखा हुआ है। तो हम क्या करते हैं, इस डेटा को अभी के लिए यहाँ से डिलीट कर देते हैं और टेक्स्ट टू कॉलम्स का यूज करके हम सिंगल कॉलम के डेटा को मल्टीपल कॉलम में स्प्लिट करा सकते हैं। इसके लिए हम लिखेंगे सीट वन, हमारा डेटा स्टार्ट होगा सीट वन में ए वन सेल से, उससे लगा के करंट रीजन तक जितना भी डेटा है उसको हमें स्प्लिट कराना है टेक्स्ट टू कॉलम्स की मदद से, और जो हमारा डेलीमीटर है वो टैब है, हम टैब को कर देंगे ट्रू। सेव करें, एक्सेल की सीट पे जाके इंपोर्ट डेटा नाम के बटन पे क्लिक करके हमने अगर अपने मैक्रो को रन किया तो सारा डेटा Notepad फाइल से इंपोर्ट होके एक्सेल की फाइल में हमने सिंगल कॉलम में लिखवाया, उसके बाद टेक्स्ट टू कॉलम का यूज करके उसको मल्टीपल कॉलम में बहुत आसानी से हमने स्प्लिट करा लिया है। सो दोस्तों आज के लिए इतना ही। हमारी ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट में हमको बताइएगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक कीजिए, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। हम मिलेंगे आपको नेक्स्ट लेक्चर में। Thanks for watching this video. Bye.